आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। उस परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका नाभि छः कॉमा ज़ीरो तथा नियता x बराबर ज़ीरो है। तो अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे कि परवलय के लिए क्या होता है, पी एस बराबर होता है पी एम के। इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक। ये परवलय के लिए होता है। अब मैं बताता हूँ यहाँ पर एस क्या है। यहाँ पर एस जो है वो परवलय की नाभि है, जो कि ये दी गई है हमें, और नियता जो x बराबर ज़ीरो है इस पर हम मान लेते हैं, माना एक बिंदु, माना एक बिंदु P जिसके निर्देशांक क्या है x कॉमा वाई, किस पर स्थित है, परवलय पर स्थित है। ठीक है, परवलय पर स्थित है। तो जब ये बिंदु परवलय पर स्थित है तो इस बिंदु P से इसकी नियता पर जो डाला गया लंब है उसको हम क्या कहते हैं, PM कहते हैं। और PS क्या है, इस बिंदु P और इस नाभि S छः कॉमा ज़ीरो इन दोनों के बीच की दूरी है। तो PS हम निकाल लेते हैं बीच की दूरी के सूत्र से, जो कि क्या होता है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर x माइनस छः का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर। तो अब कितना आ जाएगा ये, अंडर रूट के अंदर x स्क्वायर प्लस छः का वर्ग छत्तीस और माइनस छः दूनी बारह एक्स प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा ये। ठीक है, इसके बाद पी एम निकालने के लिए अब देखिए हमारी जो नियता है वो x बराबर ज़ीरो है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो गुणा में एक गुणा में x प्लस ज़ीरो गुणा में y और प्लस ज़ीरो बराबर ज़ीरो, ऐसे लिख सकते हैं। ऐसे मैं क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि इसकी तुलना हम रेखा की व्यापक समीकरण a x plus b y plus c बराबर ज़ीरो से करेंगे। इससे तुलना करने से क्या होगा, हमें a बराबर मिल जाएगा एक, b बराबर मिलेगा ज़ीरो और c बराबर मिलेगा ज़ीरो। और किसी बिंदु x one comma y one से इस रेखा पर डाले गए लंब की माप किसके द्वारा दी जाती है, a x one plus b y one plus c और बटे में अंडर रूट के अंदर a square plus b square, इसके द्वारा दी जाती है। और हमारा जो वो लंब है उसकी माप यानी पी एम बराबर क्या हो जाएगा, ए, ए का मान है एक गुणा में एक्स वन, क्योंकि हमारा जो बिंदु है P उसके निर्देशांक क्या है, x कॉमा वाई है। ठीक है, तो ये हो जाएगा गुणा में x प्लस बी, बी का मान है ज़ीरो गुणा में y प्लस सी ज़ीरो और बटे में क्या आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर a square plus b square यानी एक का स्क्वायर प्लस ज़ीरो का स्क्वायर, यानी ये कितना हो जाएगा x और बटे में कितना एक, यानी कि हो जाएगा आपका x, ठीक है। और अब हम समीकरण एक से दोनों के मान रख देते हैं। समीकरण एक से बताइए समीकरण एक से क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर पी एस, पी एस का मान क्या है, अंडर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस है, एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस माइनस बारह एक्स प्लस वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स, जो पी एम है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों ओर वर्ग कर देंगे, तो दोनों ओर वर्ग से बताइए क्या आ जाएगा, दोनों ओर वर्ग से यहाँ पर तो वर्गमूल हट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस माइनस बारह एक्स प्लस वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स का वर्ग कितना होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा। अब यहाँ पर वाई स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, बारह एक्स माइनस का छत्तीस, ठीक है। तो यानी कि वाई स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, बारह कॉमन आ जाएगा इसमें से, और ये हो जाएगा एक्स माइनस के बारह तिया छत्तीस यानी कि तीन, ठीक है। तो अब हम इसकी तुलना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपके उस परवलय का समीकरण होगा, ये पूरा आपका उत्तर हो जाएगा। इस तरह से हल करके बता देंगे, ठीक है, ये आपका उत्तर होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।